नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बंटी और आज फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल नौलेज 100% टू में दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं यदि आप वायरलेस येरफोन यूज करते हो या फिर येरबर्ड यूज करते हो तो आपका गेमिंग के टाइम पे आपका साउंड डिले हो जाता है तो दोस्तों मैं इस वीडियो में sound delay ना हो इसके लिए दो तरीके आपको बताऊंगा तो इस वीडियो को last तक जरूर देखें तो चलिए दोस्तों PUBG को open किया जाए सबसे पहले मैं बिना earphone के दिखाता हूँ आपको कि sound कैसा इसका कि यह था मेरा बिना earphone का अब चलिए मैं earphone को connect कर लेता हूँ और उसके बाद देखा जाएकि sound में क्या changes आया है तो दोस्तों यहां देख सकते हैं oneplus का मेरा earphone connect हो चुका है मैं आपको जुम करके दिखाता हूँ कि क्या-क्या settings में होने तो दोस्तों देख सकते हैं पहला में मेरा oneplus bullets jed wireless earphone है तो चलिए मैं pubg पर फिर से बैक आता हूँ तो अब मैं earphone के साथ आपको सुना के दिखाता हूँ यह संनी को फिखाता है कि दोस्तों तो आपको यहां पर साउंड डिले नहीं मिलने वाला एक ज़रा भी क्यूंकि मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिस से आपका साउंड डिले खत्म हो जाएगा तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको अपने प्ले स्टोर पे जाना है प्ले स्टोर पे जाने के भाद आपको सर्ज वार में टाइप करना है ढ ale ठीके दोस्तोँ आपको वी टि मोनो टाइप करने के बाद यहवाथ एक्प्लिकेशन आपको इंस्टोल करके उप्राइन कर लेना और इसमयादिके लेफ्ट मेरे ओन राइट में और दिया हुआ है तो आपको पहले ओन कर ले एक बड़ ठीक हैं तो मैं एक तरीका और बताऊंगा तो चली उससे पहले मैं एक और application के बारे में आपको बता दूँ जिससे आपको sound delay का पता चलेगा कि कितना sound delay चल रहा है तो आपको play store open करना है और उसमें आपको type करना है earbuds delay ले दोस्तो सबसे फार्च वाला जो option आया है उसे आपको इंस्टोल करके open कर लेना और से चेक करना तो दोस्तों देख सकते हैं यह जो बोल गिर रहा इस जगह पर ठीक है सेम टाइम पर आपको उसका आवाज sound सुनाई दे रहा या नहीं दे रहा तो आप sound सुन ले मैं मूट करता हूँ तो दोस्तों आप इस application के मदद से अपना sound delay चेक कर सकते हैं कि आपका कितना sound delay है तो चलिए दोस्तों मैं आपको और एक तरीका बता दूँ कि यदि आपका sound delay इससे भी fix नहीं होता है तो आपको क्या करना है तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने settings को on कर देना है on करने के बाद about में जाना है about में जाने के बाद दोस्तों आपको build number पे तीन बार लगातार क्लिक करके developer option को on कर देना है on करने के बाद दोस्तों आपको कुछ settings करना है जो मैं अभी बताऊंगा दोस्तो developer option open करने के बाद उस section में आपको चले जाना है और वहाँ पर कुछ settings करना है तो ध्यान से देखेगा दोस्तों कि मैं क्या क्या settings कर रहा हूँ तो सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूँ कि आपको Bluetooth audio का option मिलेगा Bluetooth audio codes उसको आपको ACC कर देना है उसके बाद इसे कुछ नहीं करना है इसके बाद आपको audio channel mode में चले जाना है और वहाँ पर जाने के बाद आपको stereo select कर लेना है उसके बाद दोस्तों आप अपना PUBG open कर ले open करने के बाद आप देखें कि आपका sound delay problem solve हुआ या नहीं हुआ यदि नहीं होता है दोस्तों तो आप मुझे नीचे comment box में comment करके जरूर बताएं कि आपका कौन सा earphone में कैसा problem आ रहा है दोस्तों जो मैंने आपको screen record दिखाया है यदि उसमें आपको लगता है कि sound delay है तो दोस्तों ये मेरे video editor में problem कुछ आने के वज़े से ऐसा हुआ मेरे phone में ऐसा कोई भी problem नहीं सो कर रहा है और मेरे earphone में भी sound delay एकदम नहीं आ रहा है यदि ये video आपको अच्छा लगा तो इसे like, comment, share and subscribe जरूर कर दे